एक दिन हर्ष अपने फैमिली के साथ बाहर पिक्निक के लिए निकलता है रेनी सेजन होता है उसलिए रोड उतने अच्छे नहीं होते है थोड़े देर बाद हर्ष की गाड़ी एक किच्चड़ा फ़स जाती है हर्ष टेंशन में पढ़ जाता है अब क्या करें काड़ी तो फ देखता है हर्ष की गाड़ी फसीवी है और वो उसे बोलता है ओके आप ऐसे करो अब वैसे करो डू दू दू देट एड़ वो यह सब टिप्स देके मुटिवेट करके वहां से चला जाता है हर्ष पढ़ गया मुश्किल में यह आया कुछ किया नहीं बोला और चला गया फ बट वो ठक के वहां पर रुख जाता है अब क्या करें फैमिली भी ट्राय करती हेल्प कर निकले बट तो फिर थोड़ी देर बाद वहां पर आशीष आप आप हुचता है आशीष हर्ष को देखता है टेंशन में खड़ा पुछता अरे भाई क्या हुआ हर्ष बोलता है या अरे तो बहुत बड़ी मुसीबत में फस चुके हो आप गाड़ी निकालना बहुत मुश्किल होने माला है अच्छा मैं चलता हूँ आप कोशिश करते रिजिये और वो चला जाता है वहां से हर्ष बोलता है यह आया हाल देखा पुछा और वो चला गया अब थोड़ी ही द प्रेर बाद वहां पर आयुश आता है आयुश देखता है हर्ष को हर्ष को पुछता है हेलो जेंटलमन क्या हो गया हर्ष बोलता है यार देखो मेरी गाड़ी तो फस चुके है मैं बहुत कोशिश कर रहा हूं बट मेरी गाड़ी भाहर नहीं निकल रही है आयुश उस प्र प्रॉब्लम से बाहर निकाल देता है हर्ष के प्रॉब्लम खतम और हर्ष खुशी-खुशी अपने फैमिली के साथ पिक्निक में निकलता है ओके अब यह स्टोरी समझाने का मेरा मोटिव क्या था और हर्ष के प्रॉब्लम को देखा और प्रॉब्लम को सॉल्फ किया अब उसे आप क्या बोले मैं उसे एक रियलिस्ट बोलता हूँ रियलिस्ट वो परसन होता है जो अपने लाइफ को प्रैक्टिकली चीता है पॉजिटीव मोटिवेशन के साथ साथ अपने हर वो आइडियास को एक्जिक्यूट करता है हर वो प्रॉब्लम को सल्यूशन निकालता है और प्रॉब्लम को सॉल्फ करता है अपने लाइफ में सिर्फ पॉजिटीव होना लोगों को मोटिवेट करना इनफ नहीं होता आपको problem का solution निकालना होता है, आपको problem solve भी करना होता है, you have to live a practical life.